Hello students, I am Lakshmi Mai. I am taking fourth standard Hindi subject. आज हम सीखेंगे पाठ क्रमांक बारह, रंगा सियार the dyed jackal. In previous class, पिछली क्लास में हम सीखे थे कि एक सियार बहुत ही भूखा था और वह भोजन की तलाश में एक बस्ती में घुसा और उसके पीछे और उसको देखकर उसके पीछे कुत्ते कुत्ते पड़े। सियार एक रंगरेज के घर में घुस जाता है और अचानक सियार एक नीले रंग के भरे हुए टब में गिर जाता है और उसके बाद वह नीला रंग में रंग चुका था। सियार वापस वन की ओर चला आता है। जंगल के जानवर उसको देखकर डर के मारे इधर उधर भागने लगते हैं और इस स्थिति का लाभ उठा के सियार जंगल के जानवरों को बताता है कि मुझसे मत डरो, मैं स्वर्ग में से आया हूँ, मुझे देवताओं ने जंगल पर राज करने के लिए भेजा है, इसलिए मेरे पास आओ और मेरी आज्ञा मानो। और धीरे धीरे सभी जानवर उसके पास इकट्ठा होने लगे। शेर, बाघ, चीता भी उन्हीं में शामिल थे। सबने इकट्ठा होकर कहा, आज्ञा दे महाराज, हमें क्या करना चाहिए? अब हम इस क्लास में आगे का पाठ सीखने वाले हैं। रंगे सियार ने शेर को अपना मंत्री बनाया। अन्य जानवरों को भी कोई न कोई काम सौंपा, मगर सियारों के प्रति अपना गुस्सा दिखाता, दिखाते हुए कहा, तुम सब निकम्मे जानवर हो, तुम इस जंगल से भाग जाओ। अगर तुम इस जंगल में दिखाई दिए तो तुम्हें मार दिया जाएगा। सभी सियार मुंह लटकाकर जंगल से भाग गए। अब जंगल की व्यवस्था रंगे सियार की मर्जी से चलने लगी। शेर, चीता आदि भी उसकी सेवा करते थे, वे शिकार करते थे और रंगा सियार दावत उड़ाता था, खा पीकर खूब मोटा हो गया था। उस नीले शियार को सभी शेर ने मंत्री बना दिया और अन्य जानवरों को कोई न कोई काम सौंप दिया, मगर सियार के प्रति अपना गुस्सा दिखाते हुए कहा, सियारों के प्रति अपना गुस्सा दिखाते हुए कहा कि तुम सब निकम्मे जानवर हो, तुम इस जंगल से भाग जाओ। और सियार मुँह लटकाते हुए जंगल से बाहर गए। सभी सियार मुँह लटकाकर जंगल से भाग गए। अब जंगल की व्यवस्था रंगे सियार को मर्जी से चलने लगी। शेर, चीता आदि भी उसकी सेवा करते थे। सभी जानवर उसकी सेवा करते थे। वह शिकार करते थे और रंगे सियार को दावत उड़ाता था और रंगा सियार दावत उड़ाता था। खा पी कर वह खूब मोटा हो गया था। कुछ दिन बीत जाने पर एक चांदनी रात में रंगा सियार अपने ठिकाने पर आराम कर रहा था। एकाएक उसके कानों में सियारों के गूंजने की आवाज़ हुआ हुआ सुनाई पड़ी। इसके सुनते ही उससे रहा न गया। अपने स्वभाव के अनुकूल आसमान की ओर मुँह लट उठाकर वह भी हुआ हुआ की आवाज़ निकालने लगा। उसकी आवाज़ सुनकर शेर, बाघ आदि एक दूसरे को देखते हुए अपनी कहने लगे, अरे यह तो रंगा सियार है, अच्छा बुद्धू बनाकर रखा था इसने हम सबको, मार डालो इसे। यह कहकर शेर, बाघ तथा अन्य जानवर रंगे सियार पर टूट पड़े और उसे मार डाला। कुछ दिन बीत जाने के बाद एक चांदनी रात थी और उस रात में रंगा सियार अपने ठिकाने पर ही बैठा हुआ था, आराम कर रहा था और उसको एकाएक अचानक से उसके कानों में सियारों के गूंजने की आवाज़ हुआ हुआ सुनाई पड़ी। इसके सुनते ही उसने उससे रहा न गया और वह अपने स्वभाव के अनुकूल के आसमान की ओर मुँह उठाकर वह भी हुआ हुआ की आवाज़ निकालने लगा। तभी शेर, बाघ वह एक दूसरे को देखकर उस आवाज़ को सुनकर वह कहने लगे कि अरे यह तो रंगा सियार है, इसने हमें बुद्धू बना दिया। यह कहकर शेर, बाघ तथा अन्य सभी प्राणी रंगे सियार पर टूट पड़े, उसे बहुत ही मा, मार मार कर मार डाले। शब्दार्थ सियार मीन्स गीदड़, टब मीन्स एक बर्तन, अनोखा मीन्स निराला वंडरफुल, ताकतवर मीन्स शक्तिशाली पावरफुल, आराम मीन्स विश्राम रेस्ट, बुद्धू बनाना मूर्ख बनाना टू बी फुल, तलाश मीन्स खोज सर्च, वन मीन्स जंगल फॉरेस्ट, प्राणी मीन्स जीव एनिमल, हिंसक मीन्स हिंसा करने वाला किलर, स्वभाव मीन्स प्रकृति नेचर, मारना मीन्स वध करना टू किल।
रंगरेज मीन्स कपड़े रंगने वाला। डर मीन्स भय। गुफा मीन्स मांद। आसमान मीन्स आकाश। तो बच्चों, अब समय है होमवर्क का। पाठ क्रमांक बारह, रंगा सियार। इस पाठ क्रमांक में यह सभी शब्दार्थ, इस पाठ के सभी शब्दार्थ आपके हिंदी होमवर्क बुक में लिखिए और पढ़िए और व्हाट्सएप पे सेंड कीजिए। Thank you.